तो question अब solve करते हैं, first question है हमारे पास, यह देखिए मेरे पास board भी है, ठीक है, तो यह मैंने इसे आधा पे इधर कर लिया, आधा पर वहाँ पर आपको मुरूफ करके दूर जाना, पेज खोलना पड़ेगा, यहाँ पर मैंने facilitate कर लिया, अब मुझे यह यूज करना चाहिए, जहां यह खाली पर यूज करना चाहिए, जहां इसको ही, ऐसे question के लिए ही मैं भी बता के आया हूँ, कि आप यहाँ पर ही इसको प्रयोग कर सकते हैं, वो उस sheet का प्रयोग मत कीजिए, इसको थोड़ा सा बढ़ा कर लेगते हैं, इसान हो जाएगा, यह रहा, हाँ, question क्या प पड़ सकते हैं, कई बार English में ठीक नहीं होता, कई बार Hindi में ठीक नहीं होता, शबद, तो दोनों को कर जाएगे, जब confusion हो, तो prefer English को करना है, क्योंकि पिर पर English में बनता है, most लिए उसको translate किया जाता है, translation में गलती हो जाता है, फर्स्ट पॉइंट, जो first question है, करने लगे, ये 2019 का असल वादा जो पंजाब पे आया हुआ, एंडरस टेस्ट में question है, वो है, series, अच्छा मारे पास है, ये 3, 5, 8, 12, 14, 14, increasing order में है, तो मैंने जैकिया, यहां पर लिखा, ये concrete कर लिया मैंने, और इनके difference को देखा, कितना difference है, 2, ठीक है, और इनके difference को देखा, ये कितना है, easily कर सकते हूँ, आप 3, अगर आपको लगता है, तो आप 3, 4, 5, मत सोचो कि आप graduate हो, मत सोचो, hesitate नहीं करना, मैं खुद बहुत weak हूँ, सच में, तो मैं finger पर कर लिता हूँ, ठीक है, अगर आपको लगता है, ये 5 और 8, 9, 10, 11, 12, ये हो गया, यहां से हो गया, ये 4, ठीक ह कितना है, मैंने note कर लिया, 2, अच्छा, 14 से 17, ये हो गया, 3, ये 17 से 21, ये हो गया, 4, ठीक है, ये फिर 21 से 23, ये हो गया, 2, अब ये में पास total information होगी, करना क्या है, ऐसे question में, ये inductive reasoning के question है, इन में आपने example से इसमें छिपा हूँ एक pattern जा rule identify करना होता है, ठीक, तो मुझे ये जा मिला, 2, 3, 4, 2, 3, 4, order मिल गया, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, ये करना है मैंने अब, अब ये 23rd में मैंने 3 किये, ये आ गया, 26, और इस में मैंने किये, 4 प्लस कर दिये, ये आ गया 30, ये मेरा pattern पूरा हो गया, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, जब exercise करनी है, ऐसे कीजिए, धीरे धीरे, अगर exercise ऐसे question पर करते हैं, तो शायद आपको concrete पर जाने की ज़रूरत ना पड़े, अगर आपके mental ability थोड़ी पहले से बैठ रहा है, bets है, calculation करते हो, तो ये concrete पर नहीं जाना पड़ेगा, लेकिन start यान से कीजिए, success, success से confidence मिलेगा, अब ये हमारा answer रहा, 26, 30, ये को कहां पर पड़ा है, ये रहा, C is the right answer, ये याद रखना है के हर बार ये plus वाला ये देखना के साब plus होगे, ये minus की का pattern भी हो सकता है, तक्सीन का भी हो सकता है, multiplication का भी हो सकता है, square का भी हो सकता है, normally ये use किये जाते हैं, तो जितने different आप दे increase हो जाई, question है, दीए के करम में से अगला करम कौन सा है, अंग कौन सा है, increase water है, number series है, तो सबसे पहले इनको difference देखना होगा, कि difference कितना है, फिर हम उस pattern जारूर को identify कर पाएंगे, अब क्या है कि थोड़ी संख्या बढ़ी हो गई है, हो सकता है कि कुछ candidate को ऐसी संख्या में difference find out करना भी difficult लग रहा, for example, मैं कैसे calculate करता हूँ, उसका एक तो physical लिख के हो सकता है, वैसे जो जो ये method आपको बता रहा हूँ, जो बिना लिखे भी आप apply कर सकते हो, दूसरा है आपको easy here भी कर सकते हो, 7, 8, 9, 10, essay finger critic count, आपको जो method difference find out करने का best लगता है, जहां आपको table आते है, आप वो apply कीजिए, मैं को उसा apply करता हूँ, easily जलती calculate करने के लिए, 7 और 19 का है, for example, यहाँ 7 है, और यह 19 है, तो मैंने क्या किया, 7, 17 प्लस 2 है, ठीक है, यह 10 का हो गया, 12, 12 का पहला difference हो गया जी, मैंने 12 पहला point out कर लिया, दूसरा मैंने 19 और 37 का, 19 यह रहा, 37 यह रहा, 37 इसलिए लगा रहा हूँ कि यह जो दूरी है, वो आपको 10, 10 की, जो easy ही हमारे माइन में पढ़ जाती है, पढ़ी हुई है, calculate कर दे 10 की difference अडेंटिफे देना बड़ा easy है, जैसे हो गया 29, यह यहाँ हो गया 39, लेकिन 2 कम है इनमेंसे, it means 10, 20, 2 कम है, यह ठारागा हो गया, ठ नेक्स्ट है 37, 37 to 53, ठीक, तो मैंने क्या किया, यहाँ से शुरू किया 47, और 47 के बाद मेरा यहाँ पर थोड़ा कम हो रहा है, मैंने देखा कि 50 से 3 कम है, 50 से 3 जादा है, 6 प्लस किये, 10 में 6 प्लस किये, यह 16 हो गया, ठीक, तो अब हो क्या रहा है, मैंने difference जो identify किये है, उनको लिखना जहां है, यह मैंने तरीका बताया है, कि ऐसे भी difference point लोग किया जा सकते है, अबर यह difference लगता है, तो इसको अपनाना नहीं है, फर्स हमारा क्या था, यहां से यह आया था 12, ठीक है, तो यह आया था हमारा 18, ठीक है, यह फिर आया हमारा 16, ठीक, और यह यहां स प्रणा रहा हमारा 18, यहां देखे लो, 18, अब यह pattern क्या बन रहा है, यह जो अठारा रपीट हो रहा है, pattern बन रहा है, बारा, जमा चार 16, जमा चार 20, इस यहां पर 20, और pattern आएगा, ठारा, अब 71 में हम 20 plus कर देंगे, तो क्या आजाएगा, 91 यहां पर मैं जो एक चुक्त हूं डिसकस की कर्चब था हूँ जो maths वाले बड़े बड़े टीचर है वो भी calculate कर चुके हैं लेकिन यह ही find out हुआ है कि यहां पर answer जो 91 ही आना है तो ऐसे rigid नहीं होना अगर आपको answer सभी नहीं मिलता miss printing भी हो सकती है लेकिन आप जो अपना best answer आपका logic कह रहा है आपने जो pattern find out किया है rule find out किया है क्योंकि ऐसे question में rule या pattern नहीं find out करना है जैसे मैंने 12 और 16 और जमा चार बड़ा यह pattern find करके मैंने उड़ा दिया बस इसके बाद चलता नहीं डरनी तो इसका उत्तर हो गया 91 next question है mental ability का जब यह question आप देखते हो तो आपको लगता है कि यह जो संख्या है यह बड़ी है तो that is why आप calculation नहीं करोगे इसको छोड़ दोगे मैंने पहले भी rule बताया था कि अगर size बड़ा है तो उसे दरना नहीं है size बड़े वाले अकसर question जो है weak होते है मतलब असान होते है यहां पर calculation ज्यादा नहीं है और कोई formula मतलब इसको इससे minus ऐसे करेंगे इसको प्लस करेंगे कितनी आती है तो calculation में बड़ा time लगेगा इतनी calculation वाले interest risk में question नहीं डाले जाते अगर यह calculation वाला आपको लगता है आपको छोड़ देना चाहिए यह एक next rule है कि जो question आपका ज्यादा time लेता है उसको छोड़ देना चाहिए तो इसमें क्या है कि यह एक एक दो है इसको आपस में relation भी देख सकते हैं जब यह ज्यादा बड़ी संख्या है यह तीन वाली संख्या है तो इसको आपस में भी जोड़ के देख सकते हैं मुझे यह लगता है यह जैसे एक जमा एक दो बन रहे हैं दो जमा तीन पांच बन रहे हैं ओके चार जमा जीरो चाथ बन रहे हैं तीन जमा चार साथ बन रहे हैं, दो जमाँ छी, आठ बन रहे हैं, दो जमाँ चार, दो जमाँ चार, छे बनने चाहिए, यह उगर पड़ है, जब छे जमाँ एक साथ बन रहे हैं, तो साथ, अगर आपने स्टेम को पहले से ही पढ़ा है, क्या पूचा गया है, दी गई शिरेडी में से पहले दोनों का जोड़ है, यह पहले दोनों का जोड़ नहीं है, यह है क्या इसमें, 248, 248 B, B is the right answer, चिसी कोड, S से अभी प्राय है, गुना, S यहां पर है, इसका यह ही लिख लीजिए, यह हो गया, गुना, D का घटना, D कहां है, यह माइनस, Y का वीप्राय है, जमा करना, Y कहां है, यहां प्लस का sign दे दीजिए, और M का वीप्राय है, भाग करना, M भाग करना, यहां परैस से, S क्या है, गुना हो बे, इतनी बात है, इसको solve कर लीजिए, इसको solve करने के लिए, बॉर्ड मास ठीक है? ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट नहीं है ये डिलीट हो गया सबसे पहले डिवीजन डिवीजन क्या है? 28 और 7 ये आ गया सत्य चोकाथाई मुझे यह जैसे यहाद है ये आ गया 4 ठीक है? उसके बाद मल्टिप्लिकेशन क्या है? ये गुणा 4 1 को 4 से गुणा की 4 ही आ गया ठीक है? ये 4 का 4 ही रह गया और फेविव इसके बाद गुणा इसकी 2 से 4 से गुणा 2 से की लिखना नहीं है ये 2 से गुणा की यहाँ पर 8 लिख लिजिए 4 गुणा 2 हर चीज को लिखने की ज़रूरत नहीं है उस चीज को लिखना है जो आपको abstract ज्यादा तन कर रही है उसको complete करना है अब यह हो गया आठ उसके बाद जमा करना है चार ठीक है addition है आठ जमा चार हो गया बारा माइनस छे यह आगया छे बारा से छे को माइनस किया यह आगया छे तो छे अंसर अगर है यह छे अंसर है this is the right answer b is the right answer दिये गए करन में से यह देखिए करन क्या है उसको ध्यान से देखना है यह बड़ी बड़ी रकम है तो यह भी मैंने देख लिया a है u है o है i है यह ध्यान से करन में दिखाई दियरा है wauwels है चार wauwels है it means 5th wauwels इसमें से देखना होगा wauwels इसमें नहीं है b है this is cross हो गया this is z this is cross हो गया अब इन दोनों में से उत्तर है this is दिखाई दे रहा है 10 का square ok यह 11 का ok यह 4 का और एक, एक का, एक ही आएगा, square, ओके, ये square हो गए, इक मेंज कोई square है, इन मेंसे square कौन है, ये, तीन, तीन का square ये है, नौ, ठीक है, ये नहीं है, राइट अलसर इस, दिस, तुनना है, घिर्जादर मत्थ, मस्चिद, मंद्र, यहां भी दिये, यहां भी दिये, साफ दिखाई दे रहा है, ये religious place, religious place, religious place, मत्थ के बारे में जानकरी, नहीं है हमें, आपको English में भी रिट कर सकते हो, अगर आपको confusion है, मत्थ ही लिखा है, इंग्लिश में क्या लिखा है, तो मेरे ख्याल में और जो बन रहा है, मत्थ बन रहा है, क्यों इसका meaning जो है, monks जो हो रहते हैं, कि ये सीधने religious place, दिखाई दे रहे हैं, यहां पर हम जाते हैं, religious ceremony करते हैं, वापिस आ जाते हैं, लेकिन यहां monks रहते हैं, हाँ ये भी prayers, अपने religious spiritual ceremony करते हैं, लेकिन डिफरेंस ही है, कि ये वहां पर रहते हैं, residence उनका बार्ड़ा है, मत्शन है, replace star in gull, chick, beard, dash, just star, अब वो problem ये है, कि आपको इसका depth meaning पूरा पता होना चाहिए, और वो meaning क्या होता है, word का, कि उसके definition के सारे characteristics पता होने चाहिए, तो ये characteristics compare होते हैं, for example, गल क्या होता है, वैसे यहां image दिखा देता हूँ, आपको एक पंची ने, घरो में नहीं पालते, दूसरा क्या है, उसके बिना गल चिक, चुचा जो होता है, चूजा जिसको बोलते हैं, छोटा उसका बच्चा, तो ये beer है, beer भी जंगल में रहता है, आप घर में नहीं पालते, ठीक, लेकिन star यहां क्या आएगा, यहीं सोचना पड़ेगा, अब ये इनके और characteristics क्या है, कि beer जो है, वो क्या सक कैसे ढूंडे, ये यो काफ है, बच्चडा, ये सिर्फ मेट नहीं खाता, इसलिए इसको रिजेक्ट कर रहे हैं, चिक अलरी जहां पर है, इसको रिजेक्ट कर रहे हैं, पप और कब में से है, कब की definition ये बताती है, कि वो बच्चे, एनिमल के, मैमल के बच्चे, जो मीट सिर्फ खाती हैं, तो इन दोनों के मध्या में कितने विजारती हैं, अब इसको solve करने के लिए, आप अपने rough work जहां, वही शीट पर डायाग्राम को जहां, जो उसको फिंक्रीव जा एक्स्टरण रूप देने के लिए, इस problem को प्रेयतन करोगे, वो कैसे करने हैं, पहले तो नाम दो हैं, अभी और अभी, दुनों मिलते हैं, confusion ना हो, आप जो difference उन में है, भी और वी का, वो तोड़ ले सकते हैं, ठीक, एक को आप भर कह सकते हो, दूसरे को वर कह सकते हो, पूरा नाम भी लिख सकते हो, कुछ चोड़ा है, next है, मैंने use किया, उपर से, ये नीचे से, इत मीज़ उपर वाले को मैं उपर वाला rank, rank first दे रहा हूँ, और नीचे वाले को कितने total विद्यारती हैं, यदि पंक्ती में total है, नीचे मलब 48th rank तक विद्यारती हैं, अभी कितने स्थान पर है, अभी है 19 स्थान पर, अभी को मैंने यहां लिखा, ये रहा 19th rank पर है, दूसरा हो गया कि अभी जो नीचे से बार में स्थान पर है, अभी नीचे से उपर से गिना असान था, यहां आपकर टाइम लगेगा, इट मीज़ यहां बार मा कैसे निकालोगे, जल्दी जल्दी निकालने का तरीका, कि यहां 48 है, मैंने पहले यहां 38 लिख लि पोच्छा आपकर गया है, इन दोलों के मध्य में कितने विद्यार थी हैं, इन दोलों के मध्य में यहां से यहां तक कितने विद्यार थी हैं, कितनी विद्यार थी है, कितनी विद्यार थी है, यहां से यहां, अब आप count कर लिए, count करने के लिए मैं finger का प्रयोग कर रहा हूँ, बेश शक्त, कितनी भी मेरी qualification experience प्योना, अगर जैसे आपको calculation easy लगती है, मैं कहता हूँ externalize कीजिए उसको, externalize करने का यही है, कि concrete चीज़ को यहां मैं की करका रहा हूँ, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 26, 36 है यह मेरे 12, 13, 14, 15, 16 और 17, इनके बीच में answer के आया, 17 विद्यार थी है, 17 है, yes, it means 17 is right answer, next है, एक पंक्ती में राज बाईं और से पांचने स्थान पर है, यहां पर बाईं और दाईं मुझे तंग करता है, that is why बाईं और दाईं की जगा पर मैं अपनी language को सज्जे और खब्बे है, easy लगता है, mental ability है जो easy लगता है, शब्द वो चूज कीजिए, माइन आपका accept कर है, जहां मुझे right left easy लगता है, तो मैंने क्या किया है, English में shift हो गया, मैं English वाला question पड़ रहा हूं, इन्हें क्यों, Raj is fifth from the left and Raju is sixth from the right, तो यह कर लिया, मैंने सबसे पहले L को लिख लिया left और यह बना लिया right, और यहां से first से fifth तक rank है, कौन है, Raj, ठीक है, और Raju sixth from right, right का जो भी end है, यह end point लिख लिया, यहां से sixth position है, ठीक है, sixth mean, यह यहां दिखना है, कि sixth कैसी कौन करना है, यह हो गया end वाला one, यह हो गया two, चलो मैं दूसरा पहले यूज करता हूं, यह end वाला हो गया one, यह हो गया two, यह हो गया three, यह है fourth, यह fifth और यह sixth, sixth को थोड़ा लंबा कर दिया है, ठीक, तो अब क्या हो गया हुआ, कि जो राजू है, यह कौन है राजू, यह रहा, राजू, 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 चलो पाले से लिख लिखता हूं, when they interchange their places among themselves, अगर यह राज यहां आ गया, ठीक है, और राजू, यहां चला गया, ठीक, कुछ, हाँ, यह राज यहां आ गया, राज, और जू, यहां आ गया, राज बिकांगा, थर्टीं, फॉंदा लेफ्ट, अब यह लेफ्ट, यहां एंड पॉइंड था, यहां से, यहां से, यह सिक्स्थ वाला पॉइंट था, राज वाला, यह कौन सा है, यह पॉइंट यहां बताया है, हमें, कि यह तेर्मा है, थर्टीं, थीक, तो, कॉर्शन क्या है, अब आप गिलिजिए, यह है, तेर्मा, चौद्मा, पंद्रमा, सोल्मा, स्तार्मा, अठारा, एटीं, थीक, हो में परसंज, इन्हें क्यों, अठारा परसर है, राइट अंसर इस, एटीं, सी, तो, यह बात याव रखने हैं, जब रैंक देखते हैं, पंद्रमा, तीसरा, प अगर तेरा है, तो तेर्मे को count करना है, ठीक, इसको मिलाना है साथ में, तेर्मा, चौद्रमा, पंद्रमा, सोल्मा, स्तार्मा, थारा, अब क्या है, यह इसका 6 रैंक था, यह 6 जने हो गए, इसको थोड़ी सी practice कर लेनी है, रैंक वाले अगर जब question आते हैं, next question direction का है, यदि उत्तर पूरबंग हो जाता है, तो direction question क्या बनेगा, अच्छा, मैं language को भी यहां strategy यूज करा हूँ, मुझे अगर उत्तर पूरबंग में comfortable में कम हो, मुझे कम समझा रही है, तो मैं English में जाओंगा, मैं personal English में जा रहा हूँ, तो मुझे east-west जल्दी मेरे mind को समझ जा रहा है ऐसे ही आपने जो आपको जल्दी समझ आ रहा है यह भाशा के शबद, जिनका अपने प्रियोग करना है, उनको use कीजिए, अब मैं यहां से English में shift कर रहा हूँ, English में shift क्या है, if north become east, इसके लिए diagram सबसे पहले क्या बना रहा हूँ, यह 4 directions हमने बना ली है, ठीक, और वहां ल आपको यहां तक आता है, यह पता है, ठीक है, अगर कोई confusion हो, तो जहां आप बैठी हो, आपके mind को जो लगता है के north इदर है, जहां east इदर है, सूरिज इदर से निकलता है, वहां से आप यह direction में ला लो, क्योंकि mind की उदर से setting हुई होती है, जहां से उसको east, west, north, south समझ आ मैंने ऐसे गुनानी मुझे लगता था कि इस तरफ north है, तो question क्या पुछा गया है, then south, sorry, if north become east, यह north है, यह असली वाली है, और जो change है, वो मैं अंदर करने लगा हूँ, उसके लिए black color choose कर लिया हूँ, if n become e, यह बन गया, it means e यहां पर आविए, एक बात, ठीक है, n become e, तो अब क्या होगा, यह बना इधर आ जाएगा, यह आया इधर, यह n यहां आ गया, और west कहां जाएगा, यहां आ जाएगा, यहां आ जाएगा, यहां आ जाएगा, और s कहां चले जाएगा, इसमें सभी भूना है, अब question क्या पुछा है, then south west would be, south west, यह south west था, original वाला, ठीक है, अब भी, यह change होके, क्या बना है, यह question पुछा है, यह change होके, क्या बना है, यह बना है, नया रंग ले ले लेते हैं, यह बना है, west and north, यह बन लिया, यह बन लिया, यह बना पूछे थी direction, पहले यह थी हमारे पास, south west, अब हो गया, west north, west north है, यह बना है, north west, yes, right answer is c, तो यह question diagram बना के ही, आपने solve करने हैं, और carefully करने हैं, बेशक, 10 second, 20 second, अधिक लगते हैं, लेकिन right answer मिल जाएगा, आपका एक number शूरू हो जाएगा, एकसर ऐसे बड़े question को देख कर अंदर जाते हैं, और attempt नहीं करते हैं, कही बार यह बहुत ही, वो कहते हैं न के, खोदा पहाद निकले चूरिया, तो वैसे ही है, चार मित तक पीट से पीठ मिला कर, चार विवन दिशाओं में मोह करके खड़े हैं, अन्यन उत्तर की और, अकबर पूलव की और, अन्थनी दक्षिन की और, अमन पश्चिम की और, ठीक है, इसको याद नहीं करना पहले एक बार रीड कर लो, शायद ये इसका मीनी मीना रहे, थर्टी सेकिंड तक वो अपने स्थान पर खड़े हुआ, और अन्यमित, यहां पर देख लिए रेंडम, रेंडम जम्प उन्होंने किये, और वो जम्प उन्होंने रिकॉर्ड क यहां है, अगर वो लेफ्ट को होके, एक बार होके, फिर राइट को आगे, इत मीन्स, लेफ्ट और राइट आपस में कट गए, वो वहीं के वहीं है, अगर दो बार लेफ्ट जा रहे हो, फिर राइट आ रहे हो, मतलब दो बार फिर कट गए, तो इतनी सी बात है, इतना इ रहा है, तो आप वही हो. अगर L, R, आर आरहा हूं, फिर भी आप वही हो. ठीक है, Left-Right, राइट-Lainformation開ट, लाइट-La Sarah, राइट-Right, Christ-Smith चुनी? आप वही के वही हो. यह बच्चा वही के वही हूं. यह दीखिये, तीन बार left आए. left, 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 right, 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 Confuse नहीं होना, काट गये Left, right थीक है Right, right, left, left ये इका वही का वही है Right, left left, cut गये Right, left, left, cut गये Right, left Okay? फिर आ गया Right, right अब यहां आना चाहिए था, राइ, लेफ्ट, लेकिन यहां लास्ट में है, राइट, यह एक्स्ट्रा राइट है, it means यह बच्चा वहीं का वहीं नहीं है, यही क्वेश्चन पूछा गया होगा, कि 30 सेकंड के बाद, अमर जो है, कहां गया? After 30 सेकंड, that is why draus causa ay यही नहीं पूछे, after 30 सेकंड, who will not facing the respective original direction, अमर, is the right answer? There are 75 students in a class, primarily information reveals that of the 35 students who like tea, 15 do not like coffee, 30 like coffee and not tea. यह मैं बारबा कहता हूँ कि English में information जो है राइट एकुरेट जनली होती है लेकिन रूसरी लेंगे में क्योंकि ट्रांस्वेट होती है तो एरड के chances हैं. तो यहां जब ने यह question हिंदी के पड़ा तो यह यहां पाया कि 15 जो है 15 जो है काफी नहीं पीते और 30 ना काफी ना चाही पीते हैं. अब यहां पर 30 like coffee and not tea यह यहां पर गलत है तंजबी विचली ती विदियार थी ना चाहते ना ही काफी पेंदी हैं. लेकिन एथे की है के ती विदियार थी coffee like कर दे हैं tea like नहीं कर दे एंदी आल answer तो आपता answer यह गलत होता है. That is why I am referring in English. यह question English में solve करेंगे. यहां तक कितने like करते हैं कितने नहीं like करते हैं जब ऐसी information है तो vein diagram से आप solve करते हो. लेकिन यह different है. syllogism में whatever statement is given आप उसे सत्य मानते हैं, सच मानते हैं. लेकिन यहां पर जो आपके पास information है उस vein diagram में convert करते हैं. के लिए हमें division चाहिए board की इसे कर लेक्ते हैं इधर, इसे divide कर लेक्ते हैं. इस की कर लेक्ते हैं इधर और board को कर लेक्ते हैं उठा के इधर. यह हमारा board हो गया तयार. यहां पर solve करेंगे, यहां पर lead करेंगे. अब क्या question है? There are 75. There are 75 students in class. Total बताएगे हैं. सबसे पहले black color use कर रहा हूँ. यह total के area के लिए, जितने total area हैं, यह रहा हमारा total area. और यह total रहा 75. Okay? Information reveals that 35 students who like tea and coffee. दो जो option है. देखिए इस संसार में अगर यह question के अंसार है. जहां तो वो ऐसे हैं कि उनमें से कोई एक चीज लाइक करता है. यह दूसरी लाइक करता है. जहां उनमें से कोई लाइक नहीं करता है. जहां आप चाए पीते हो. जहां चाए और काफी पीते हो. जहां चाए और काफी नहीं पीते हो. तीन ही प्रॉप्पिटी यहां बन नहीं है. तो यह रेड़ सर्कुल जो है. मैंने बड़ा वला ऐसे बनाया है. यह हो गया. टी का दे दिया. मैंने टी लिख लिया यहां पर. ठीक. और यह ब्लू वाला मैंने कर लिया. यहां पर ओव ग्रीन कलर लिया है. इसको दे दिया A, यह B और C. यह पार्ट हो गए. यह रेड़ वाला पार्ट जो है. वो पार्ट है. जो लोग T पीते हैं. इसमें वरो B भी शामल है. जो कुछ लोग काफी पीते हैं. रेड़ वाला. और यह ब्लू वाला है, ब्लू वाला सरकल. उसमें बी और सी दोनों शामल हैं और वो सारे काफी पीते हैं अगर वो लोग हैं जो सिर्फ जो काफी और टी दोनों ही पीते हैं वो सिर्फ बी आईगा ठीक अगर ऐसा होता है कि वो लोग जो सिर्फ टी पी रहे हैं लेकिन काफी नहीं पी रहे हैं उनमें से बी मा अलग कर दिया ज कुछ लोग काफी पीते लिकिन चाय नहीं पीते बी गला पाट नहीं पी रहे तो सिर्फ सी आएगा। तो अगर कुछ लोग ऐसे हैं जो बताया ग Olha yes information है चाए नहीं पीते it means जहां तो वह इस पॉर्शन में आ ब्लू में जहां फिर इस portion में आ रहे हैं, ऐसा होगा, अगर वो coffee नहीं like करते, तो जहां वो T के आएंगे और जहां वो इस area में आएंगे, यह सारी probabilities बनती हैं, जो मैंने अभी तक दिखाई हैं, 75 total हम लिक चुके हैं, next है, 35 student who like T, 35 student, जो T like करते हैं, यह लिख लिए हमें T, 35 student है, ठीक, it means यह कौन से student है, A plus B, ठीक, T like कर रहे हैं, यह वले और यह वले, फिर है, 15 do not like coffee, 15 do not like coffee, coffee like नहीं करते, इस circle से बाहर, इस circle से बाहर क्या है, यह भी हो सकते हैं, यह भी हो सकते हैं, लेकिन, इसकी information हमारे पास नहीं है, यह 15 जानों की, information हमारे पास, विस है, कि यह कहां like करते हैं, इधर, जहां इधर, ठीक है, don't like coffee, see, next है, 30 like coffee and not tea, like coffee, यह and not tea, यह नहीं, सिर्फ see वाला पार्ट, यह कौन, कितने होगा, यह 30 है, यह यहां भी लिख सकते हैं, यह easy कर देता है, 30, हाना, जो coffee like करते हैं, यह clear है, यह आगया सिर्फ part C, चीक, अब हमारे पास C clear है, और A और B मिलाकर 20 हैं, यह और यह मिलाकर 35 हैं, यहां लिखे हुए हैं हमने, यहां लिखने से confusion अगर रखती है, अगर आपको यहां पर लिखने से easy लगता है, तो आप यहां भी लिख सकते हो, कि यह दोनों मिलाकर 35 होए, ऐसे आप information लिख सकते आपको जैसे easy लगता है, यह होगे 35 दोनों मिलाकर और यह 30 हैं, और if the number of student who like both tea and coffee is 25, tea and coffee दोनों जो like करते हैं, tea plus coffee जो है 25, यह portion कौन कौन सा मिला, B, only B, अब मारे पास DB है, B को चोटा करके यहां पर लिख लिख लिखते हैं, यह रहा ब्लैक से लिखने लगा हूँ, 25, ठीक ज्यादा चोटा है, इसको थोड़ा सा, यह कर लिया मैंने, बड़ा, और यह हो गया, 25, 25, C है मारे बी है और यह दोनों है, और how many students like neither B nor coffee, अब अगर C हमारे पास है, B 25 है, और यह टोटल अरिया 35 है, इसमें से, इन दोनों में से, अगर इसको निकाल दे तो यह निकल आएगा, इसमें से, अगर इसको निकाल दे तो क्या आगया, 10, it means यह area 10 का, यह 25 और यह 30 का, टोटल यह आगया, यह तीनों 10, जो जो चाए पीते हैं, ठीक है, 25, चाए और coffee and, not or, चाए और coffee पीते हैं, और यह सिर्फ coffee पीते हैं, चाए नहीं पीते, इनको तीनों को प्लस कर दिया, तो यह वाला area पर आपका आगया, 10 plus 2, 35, 35 to 30, यह आगया, 65, यह, प्लस यह, प्लस यह कर दिया, 65 आगया, अब जो यह ना coffee पीते हैं, ना ही tea पीते हैं, वो इस area में आ रहा है, इसका मतलब, यह दोनों जो पूछा गया रहा, How many students neither, like neither tea nor coffee, तो वो total में से अगर यह वाला सारे को निकाल दे, जो है 65, 75 में से, 75 में से 65 को निकाल दिया, यह बचे 10, 10 जो हैं, वो neither tea nor coffee पीते हैं, यह रहा हमारा answer, neither tea nor coffee, answer is B, ठीक, अगर इनकी आप practice करते हो, तो यह बहुत easy हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर समझाना था, that is why, मुझे थोड़ा सा solution चड़ना पड़ रहा है, next question है हमारा, यहाँ चलते हैं, यहाँ से करेंगे off, और यह रहा, next question, यह रहा, घबराना नहीं है, बड़ी statement देखके घबराना नहीं है, किलवर बड़े लोग जो हैं कमजोर होते हैं, दिखने में जो बड़े होते हैं, वो किलवर कमजोर होते हैं, अच्छा, अब हमारे पास information है, in school, there is 750 students, only total number of students are, यह रहा हमारे पास, ठीक है, तो यह एक circle मैंने लगा लिया, बड़ा सा यह वाला, ठीक, और यह red हो गया, तीन क्या चीज़े हैं, तीन foreign languages हैं, student cannot speak in any of the three foreign languages with English, French and German, यह हो गई English, खीक है, यह हो गई French, और यह हो गई German, यह बाहर निकला, इसको रब कर देंगे, यह, इसको रहा हो गया, इसको रहा हो गया, अब इंग्लिश, फ्रेंच, और यह कौन से हो गई, जर्मन, यह हो गई, ग्रीन वाली, जर्मन, चिक, अब इनको टोडिंग कर ली, हमने, ए, ब्लैक से करेंगे, A, B, C, D, E, F, and G, टोटल जो है, हमारे को दिये गए हैं, टोटल नंबर आप सूड़न्ट, सेवन फिफ्टी, अब इंग्लिश, जो सेवन्टी फाइब हैं, स्टूड़न्ट कैनाट स्पीक, तीमा में इसे टोई भी नहीं बोल सकता है, ना, इदर ये, ने, यह है, इत्रूइंज यहां, रेड वाले में आ रहे हैं, ना ब्लू वाले में, ना ग्रीन वाले में आ रहे हैं, इदर, सेवन्टी फाइब, सेवन्टी फाइब हैं, वो कुछ भी निलाई करते, वो हमारे लिए कॉश्चन मार की तैया गया है, इस एडिया का है, यहां पर लिख लिए, इस एडिया में आ रहे हैं, नेक्स्ट है, दस सेम नंबर ऑफ स्टूड़न्ट कैन स्पीक इन all three foreign languages, सेम नंबर कितमे, 75 ही तीनों बोल सकते हैं, तीनों लेंग़ुज बोलने वाले कौन से है, यह रहा, तीनों लेंग़ुज बोल रहे हैं, यह वाला सरकत ई, इसमेν यह फ्रेंच भी है, इंडिश भी है, जर्मन भी है, इ, इन जो है, वो आगया आपका 75, ठिक, यह पता नहीं है, next है, 125 can speak neither French nor German, neither French nor German, but English, ये portion नहीं है, ये वड़ा portion नहीं है, ये वड़ा portion है, कौन सा हो गया, ए, ए कितने हैं, बताएं, 125, ओके, है, in term, 125 student can speak in French and German, but not English, French and German, इसका common area कौन सा है, ये F, ए, कितने हैं, हमाने पास, 125, ठीक, ये area है, next है, है, if the total number of students who can speak in English is 325, red वाले सारे जो है, वो कैते कितने हैं, वो है, 3, red से लिखते हैं, जिसमें आगया, अगर यहां भी करना है, आप कर सकते हो, A plus B plus B plus E, ये हैं कितने, 23, 25, question क्या है, then how many can speak at least two language, तुमने से वो कितने जाने हैं, जो at least two language बोलते हैं, तो two language बोलने वाले कौन से होगे, ये दोनों language बोलने वाला या B area है, it means हमें B चाहिए, ठीक है, ये दोनों बोलने वाला F है, हमें F चाहिए, ठीक है, F हमारे पास है, यहां पर sign लगाता हूँ, F हमारे पास है, yes, ये F है हमारे पास, यहां indicate कर दिया, और B, F, D, ये plus हमें D चाहिए, और plus हमें ये तीन language बोलने, अब हमारे पास F है, 125, ठीक है, अब हमने निकालना कौन सा है, ये, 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 ये total को निकालना है, ये हमारे पास है, यहां पर लिख लेता हूँ, easy लगेगा, 125, ये है, ठीक है, ये बोले total है, अब निकालने कौन से है, B, E, और D, ये total है, B, D, और E कितने है, अगर हम इन total में से, ये total हैं हमारे पास, A, B, E, D हैं, वो 3, 25 हैं, अगर E में से A को निकाल दें, ठीक है, A को निकाल दें, तो हमारे पास बाकी बचेंगे, D, E, B आ जाएंगे, D, E, B, ठीक, वो कितने हैं, टोटल में से, 3, 25 में से हमने A को निकाल दिया, A कितना है, ये रहा, 1, 25, 3, 25 में से निकाल दिया, A, 1, 25, ठीक, इस में से A को निकाल दिया, ठीक है, ये बाकी बचे, कितने, 200, ये 200 कौन से हैं, ये 200 हैं, ये वाला, B, E, D, B, E, D, ये वाले बचे हमारे पास, ये वाला पॉर्शन बचा, ये वाला, ये बचा, यह हमेंने लिख दिया, 200, अगे निकाल में कौन से हैं, अट लीस्ट जो दो लेंगविजिज बोलती हैं, एक, दो, तीन, ये 200 निकल रहे, और ये F है, ये 4 हमारे निकल निकले हैं, अट लीस्ट ये चार जाने बोल रहे हैं ना, दो लेंगविज, तो इसको इसमें प्लस कर देंगे, 200 प्लस, 125, कितने अगे, 300, 25, 325 हो हैं, जो, एक, दो, तीन, चार, अट लीस्ट टू लेंगविज बोल रहे हैं, 325, राइट आंसर है, यहां पर, C, 325, तो यह टाइम कंजियूमिंग है, अगर प्रेक्टिस करते हो, तो यह सॉल्व हो जाते हैं, नेक्स क्वेशन है, इंटोड्यूसिंग ए बॉइ, एक बॉइ सेट, एक शक्स है, ठीक है, ठीक, दूसरा शक्स है, यह इनको इंटोड्यूस करा रहा है, ठीक, यहां पर ऐसे क्वेशन में, आप वर्टिकल, जैसे उपर को, ठीक है, जो लाइन लगाते हैं, उससे मैं क्या समझता हूं, मैंने अपने समझ में क्या रखा है, कि अगर यहां से यहां जा रहे हो, तो एक जनरेशन, अगर यहां से यहां जा रहे हो, जो दो जनरेशन, अगर यहां से उपर जा रहे हो, फीन जनरेशन, यह जब भी यह वाड आएंगे, आपको बता देंगे, कि आपको कहां जा रहे हो, यहां से नीचे है, तो डाउन वा जंडर कोई दो सकता है, तो अब पर्शन क्या है, He is son of the son of father of the my uncle, It means, सबसे पहले इन्होंने क्या इंट्रोड्यूस करा रहा कि my uncle, यह यहां पर रह रहे हैं, यह यहां आगए, यहां आगए, और यहां आगए, यह यहां पर बराबर आगए, यह बराबर हैं, ठीक है, तो my uncle, अंकल में के यहां पर आगए, नमबर एक, my uncle, अंकल के कौन, आगए father, इस मेंज यह उन अंकल के father, यह यहां पहुंच गए, इस दो पीडियों उपर चलेगे, मेरे अंकल मानुचे चाचा जी के जो है, पापा, इट मीज, वो पापा से नहीं होंगे ना, grandfather आगए, के son के son, इन के son, के son, इट मीज, आप यहां पर जो रिष्टा है, बराबर का आ रहा है, यह से कहते हैं, horizontal, horizontal, horizontal यह लाइन, ठीक है, यह है vertical, upward, मैंने upward और downward को बड़ी easily, जब यह कहने हैं, कि दो पीडियों उपर वाली हैं, अंकल और father उपर ले गए, जल्दी जल्दी, और son और son यह नीचे आ गए, इट मीज, जो भी answer है, वो बराबर वाले का है, बराबर वाला का है, बराबर वाला का हों हो सकता है, अंकल नहीं उपर है, यह answer नहीं हो सकता, फादर और son यह भी फादर उपर आ गया, नहीं हो सकता, ठीक है, बराबर वाले का है, जहाँ ब्रदर हैं यह बड़ रदर इनला है, तो क्योंगी चाचा जी का पापा है, पापा का बेटे का बेटा तो सीधा बन रहा है, इन लाज का कोई नहीं बन रहा है, सीधा ब्रदर बन रहा है, तो ब्रदर is the, A is the right answer. मैंने एक पिछले question ऐसे में भी relationship इं बताया था, कि आप देखना है कि आपकी जो रिष्टा है, जो horizontal बन रहा है, जहां वो vertical भी जा रहा है, vertical generation 1, generation 2, आप ऐसे बना सकते हो, circle बना सकते हो, ठीक, तो यहां पर अगर आपसे down वाला कोई बच्चा है, उससे उसका बच्चा है, य बड़ा easy हो जाता है, आपको यह पता चल जाता है, कि जो answer है, horizontal वाला है, यह वाला है, यह वाला है, यह वाला है, जैसे अभी मैं पताता हूँ, next जाके, कि रविंदर is sister of menindar, ठीक, यह हो गया, रव, रव, यहां मैंने लगाया, arrow, वैसे middle में लिखेंगे, यह रव किया, sister, मैंने arrow लगा दिया, यह मल लिखेंगे, sister of menindar, म में लिखेंगे, और menindar is brother of ratindar, यह horizontal चल रहा है, sister ब्राबर वाला रिष्ता है, अब brother ब्राबर वाला रिष्ता है, क्या, menindar is brother of ratindar, यह रहा, फिर कौन brother है, bro, यह है, कौन है, ratindar है, और यह ब्राबर पर ही अभी चल रतिंदर is mother of stinder ये जो है देखा ये जो है mother है किसी? stinder की it means stinder down आएगा ये sun हो गया ये mother हो गया ठीक है बिटा है और mother down आगई दो down गड़ी a mother, mother भी लिख लिया कि ये वाली mother है ये नहीं है ये है अब है थे जो और जी वर्जी कुशन आपका उसका अंसर ढो सकते हो How standard is related to रविंदर How standard is related to रविंदर जब इतना बना है तो ये बात clear है कि रिष्टा जो है जो option है equal वाली नहीं आईगी अब brother equal वाला है ये question हो यह नहीं सकता sister equal वाली हो यह नहीं सकता information is not adequate नहीं adequate है साथ दिखाई दे लिए diagram बन रहा है तो nephew जो है वो सीधा कर रहा है अगर आपने विष्टी को find out exact search name कर रहे जैसे आपने कैसे एक और तरीका है search करने का आप standard बन जाओ कि मैं जैसे मैं पीरत हूँ मैं बन गया standard मेरे ममा ठीक है मेरे ममा का brother tea sister मासी ठीक है तो ये क्यानतिया बन गया जो भांजा होता है लेगे इंग्रीज में बतीजा जो भी लिखते हैं तो right answer हर तरह से nephew ही बन रहा है क्योंकि ये down वाला down वाली generation का एक generation के फर्क वाला answer है that is right हम directly choose करेंगे nephew next question है which is the most appropriate alternative to replace the dash mark क्या है ecology biology herpology इसे क्या next आएगा यहां पर आप ओ word जो term दी गई है उसका meaning जितना clear है उतनी अच्छा आप comparison और difference कर सकते हो अगर आपको problem है तो आप अपनी भाशा का चायान कर सकते हो दूसरी भाशा में जा सकते हो मेरे ख्याल में यहां अंगलिश अच्छी रहेगी यहां परिस्थितिक जीव ग्यान सरिस्रप ग्यान मेरे ख्याल में यह ज्याला dangerous है बापस चलते हैं यह ठीक है पहले बादा मुझे क्या लगता है मुझे herpetology का meaning नहीं पता था यहां पर आपको बता रहा हूँ वो क्या है herpetology का meaning है कि study करने frogs की, snakes की lasers की जो reptiles है ठीक है इनकी image भी देख सकते है कि इनकी study करना herpetology है it means यहां जीव की ही study की जा रही जारी है दूसरा क्या है? बाइलोजी, ये भी जीव के साथ सबंदित है, वातावरण के साथ, एकॉलजी, जीव वातावरण, कुछ सिमिलेरिटी इन तीनों में दिखाई दे रही है. लेकिन क्या इनमें कहीं भी हिस्टी की कहीं भी हिस्टी की कहीं भी यहां पर वो मेनिक दिखाई नहीं दे रहा, मीनिक is history is a study of past. अब यहां पर कोई भी past की बात नहीं आ जीव, living being आगिαι है उनकी study की बात वह रही है. इट पिस हमने हिस्ट्री यह दोनों क्रोज कर दिए यह बागा पैथोलाजी एंड जूलाजी वैसे जूलाजी बड़ी जल्दी अट्रेक्ट पकर हमें लेकिन पैथोलाजी को तो देखें तो मैडिकल साइंस है उसकी भी डेफिनीशन देख सकते और यहां पर पैथोलाजी ब्रांश ऑफ मै करना ट्रांस्प्लांट करना ऐसे वले काम जो है वो पैथालोर्जी में हो रहे हैं तो यहां पर क्लियरली है कि जो मैचिंग हो रहे ही है इन टर्म्स की वो जीव के साथ ज्यादा है और वो जूलोजी ही सबसे ज्यादा नजदीक है हम डी को चूज करेंगे इस अंसर आपने तीन वोर्ड है आपको यह क्लियर है रिलेशन के वो में और मदर का क्या है डाइगरम साथ में बनाएंगे कि जो जितनी भी मदर है आज तक हुई हो सारी मैचिली है पता है हमें कि वो वुमेन है ठीक लेकिन डॉक्टर कौन कौन है क्या मेल है कि फीमिल है यह समय पता है कि डॉक्टर जो है यह वुमेन नहीं है और उनमें से कुछ डॉक्टर जो है वुमेन है और उनमें से कुछ जबर हो रहा है, ऐसा कोई दिखाई दे रहा है, येस, ए अंसर हमें दिखाई दे रहा है, जो हमारे इन तीनों के relationship को fairly indicate कर रहा है, next question है, which one of the following diagram best indicate the relation between car, bus and cycle, ये भी पहले जैसा है, लेकिन diagram same जैसे है, देखना है कि car, bus और cycle, अगर यहां पर vehicle होता, कि all vehicle, ये मान लीजे vehicle हैं, तो उनमें car भी आती, cycle भी आता है ना, बस भी आती, तो ऐसे चलना था, लेकिन vehicle शबल यूज नहीं हुआ, इट मीन्स के जो इनमें similarity, कोई भी जो काम है, ओवर लैटिंग है, car की bus के साथ नहीं है, मुलों कुछ car bus नहीं हो सकती, और जब कुछ car cycle नहीं हो सकती, जब कुछ cycle bus नहीं हो सकती, that is why के ये तीनों separate हैं, हमारा original diagram क्या बनेगा, ये रही car, और ये रही bus, और ये रही cycle, ठीक है, तो हमारा C is the right answer, next question है, five students are running in a marathon at one point of time, तो शार is running between Om and Raj, ये देखना है, आपको भाशा कौन सी ठीक लगती है, वैसे आप चूज करोगे, मैं यहां कहता है, at a point, तो शार is running between Om and Raj, ये रख लिया T for तुशार, और ये रखनिया Om and Raj, तो ओम को मैंने रख लिया यहां पर, और राज को रख लिया यहां पर, ठीक, एकनाथ and Om are running at extreme position, एकनाथ and Om, extreme मतलब इधर वाली, middle वाली नहीं, इधर वाली, मतलब दोनों ही, एक टॉपर है, एक सबसे पीछे है, तो क्या हुआ, एकनाथ and Om running at, ये Om अगर इधर आ गया है, तो जो एकनाथ है, यहां आ जाएगा, ठीक, ये extreme position वाली, जो statement है, clear कर दिना मने, What is the position of UV, who is next to एकनाथ, एकनाथ है, What is the position of UV, who is next to एकनाथ, अच्छा, एकनाथ थे next, जो है, यूवी है, यहां पर, ठीक है, यहां ऐसे जाए, ये यूवी हो गया, तो, What is the position, इसकी क्या position है, UV is between राज and एकनाथ, यूवी is between राज and एकनाथ, ये ये वाली ठीक है, यूवी is at the middle, यूवी is at the middle, मिडल में कौन आ रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, यहां पर नहीं, ये गलत है, UV is between राज and तुशार, यूवी is between तुशार and राज, यहां पर यूवी नहीं है, ये गलत है, यूवी यहां पर है, UV is leading, नहीं, लीड कौन कर रहा है, इंग में से, एक्स्ट्रीम पोजीशन पो रिबारे लीड करेंगे, ये इसके बाद आ रहे हैं, ये leading भी नहीं है, इसका मतलब है, जो statement दी गई है, वो factual नहीं होगी, वो असी जिन्दकी में आपको सही नहीं मिलेंगी, बिरिकल नहीं होगी, लेकिन उनको आपने सत्य मानना है, सच मानना है, ठीक, उनमें से क्या confusion निकलते हैं, वो आपने देखना है, ना परवास, आपको statement आती है, सम गर्ल्स आर टेबल, रियालिटी में गर्ल्स टेबल नहीं हो सकती, पर वहां आपने सच मानना है, यह स्लोजिजन का नियम है, यहां हम मानते हैं और उसका डायाग्राम बनाएंगे, जो मेंन कन्फ्यूजन वाला डायाग्राम है, वो यहां बताऊंगा, तो अगर वो बनाने की प्रैक्टिस कर लेते हों, तो साई सॉल्व हो जाएगा, फर्स्ट स्टेटमेंट है हमारी, जिसको सत्य मान के चलना है, फर्स्ट एज, सम, यह फर्स्ट सर्कल ले लिया, और दूसरा ले लिया यह, ओके, सम डॉक्टर्स आर पेशेंट, इसमें हम लिख लेंगे, सम डॉक्टर्स आर पेशेंट, ठीक, लेकिन सम वाले का सिर्फ यही डायाग्राम नहीं बनता, जब यह स्टेटमेंट आती है, सम वाले स्टेटमेंट आती है, तो याद रखना है, तीन तरह की probabilities होगी, यहाँ पर UGC net वाले, जो candidates हैं, वो भी गलती कर जाते हैं, अब वो तीन probabilities कौन सी हो सकती हैं, इसको blue color करूँगा, और यह circle दिया, ओके, यह रहा, एक, और यह रहा, अब क्या है, दूसरी, इसी में से दूसरी implication क्या निकलती है, let's say लिखेंगे, all doctors are patient, ठीक, तीसरी क्या निकलती है, all patients are doctor, मैंने क्या बताया इसमें, यह तीन diagram, diagram A, A, B, और C, निकले हैं, किसमें से some doctors are patient, अगर यह statement है, तो इसमें से यह तीन conclusion निकल सकते हैं, final कौन सा होगा, यह maybe, maybe बाले होंगे, यह तीन है, यह तीन है, लेकिन next वाली क्या statement है, all patients are surgeon, अब इसको overlapping करेंगे, इसके साथ, all patients are, all patients are, यह कर दिया, एक तो बनेगा, यह बला, इसमें यह cover होगे, सारे patients, it means, all patients are, क्या है, surgeon, इसका सर्थ, यह भी बन सकता है, doctor भी cover हो सकते हैं, वो भी बन सकता है, probability है, यह ज़रूरत नहीं है, इसलिए नहीं बना रहा हूँ, और दूसरा क्या बन रहा है, कि all, क्या है, all patients are surgeon, all patients are surgeon, यह all patients हो गए, यह हो गया, और यहां पर all patients are surgeon, surgeon, all patients are, all patients are, अब यह patients यहां भी हो सकते हैं, यहां cover भी हो सकता है, यह सारा भी cover हो सकता है, यह बात स्वष्ट हो गए, clear करनी है, all patients इसके बाहर आएंगे, सर्कल जो बाहर आएगा, ठीक है, यह यहां भी सर्कल आ सकता है, और इसके बीच भी सर्कल आ सकता है, अब इनमे से कौन कौन से conclusion निकल सकते है some doctors are surgeons एनों में से अगर कोई निकलmayın जब Courant conclusion होगा some doctors are surgeons some doctors are surgeons यह निकल रहा है it means पहले वाला पक्का है conclusion निकल रहा है दूसरा no patient is doctor no वाला कभी भी circle बनता है तो याद रखना है वो बनेगा हमेशा ये और दोनों अलग लग इस इन तीनों में से कोई भी ऐसा डायागरमा रहा नहीं बना कि दोनों circle अलग लगे हैं overletting zero गए वो बनेगा no patient is doctor ठीक है तो conclusion ये वाला जो है second वाला वो नहीं निकल सकता है ये पक्का नहीं है ये पक्का है ठीक तो अगर ये पक्का है ये पक्का नहीं है it means neither a nor a ये भी गलत हो गया बोत वाला ये भी गलत हो गया first वाला ठीक है ये थी sillagision की reasoning इसके regarding question हो आपको जरूर पूछना क्योंकि ये जो sum वाली statement है इसको जब आप clear कर लेते हो तो आपके सारे answer निकल जाएंगे दूसरा sum not वाली है वो confuse करेगी उसका extra वीडियो में आपको बताऊं ऐसी question को छोड़ना नहीं है क्योंकि ये पैरा छोटा सा जो है इसमें से ही लिखा है question number 84, 85, 86 तीन question इसमें से पूछे जाएंगे इस पर अगर आप थोड़ी energy लगा रहते हो तो तीन question के answer आप gain कर सकते हो questions से डरना नहीं है मुझे एक group of five students appearing in an interview HR department notified that in the group cases youngest should first appear in the interview followed by next younger and so on Elisa says I am मुझे लगता है यामपर मैं comfortable हूँगा मुझे समझ आगी है मुझे हिंदी में समझ आएगा जल्दी मैं जल्दी करता हूँगा मैं वहाँ shift कर रहा हूँ ये आपको इसमें अबता रहा हूँ तो अगर आपका mind कह रहा है कि यार मैं वहाँ पर ज्यादा इस question के लिए फील कर रहा हूँ हिंदी या तंजाबी में जो भी आपकी भाशा है तो वहाँ आप shift कर जाएगे अच्छा अब ये क्या कह रही है कि सबसे छोटे को पहले गुलाया जाएगा मैं अलिसा कह रही है अप इसके लिए यहाँ पर आपने लगा लिया अलिसा इल डाल लिया अलिसा क्या कह रही है मैं चरन से दो साल छोटी हूँ अलिसा यहाँ exist कर रही है यह सर्पल उसका हो गया थोड़ा छोटा सर्पल अलिसा यहाँ exist कर रही है मैंने इसलिए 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 आपको बिदाएगा, वीजुली बितादेगा कि कौन कहा है, यहां आगा है चरन, चरन से दोसरे चोपने हो, फातिमा कहती है कि मैं अरुना से एक साल बड़ी हूँ, देखिए ना यहां फातिमा है यह ना यहां अरुना है, इत भी यह स्टेट मैं फातिमा से तीन साल, एक, दो, यहां आगया तीन, फातिमा से यह आगया फातिमा, फ दाल गया फातिमा से तीन साल बड़ी हूँ ठीक है, एक-एक साल का यह डिफरेंस है, नेक्स्ट है, कि पिछले बादा जो पढ़ेंगे, जिसका लिंक नहीं मिल रहा था, अलिसा कहती है, मैं चरन से तो जाएं, हाँ, फातिमा कहती है, मैं अरुना से एक साल बड़ी हूँ, यह आगया अरुन, अरुना से एक साल बड़ी हूँ, ठीक है, यह एक-एक साल का डिफरेंस है, इसको ऐसे नहीं मान के चलो, नेक्स्ट है फातिमा चरन कहती है चरन कहती है मैं फातिमा से तीन साल बड़ी हूँ चरन कहती है मैं फातिमा से तीन साल एक दो तीन हो गया कि पहले हो चुका है रिपीट हो रहा है अचा गरिमा कहती है, मैं एलिसा से छोटी प्रहन दू फातिमा से बढ़ी हूँ कौन कह रही है, गरिमा कह रही है, एलिसा से छोटी प्रहन दू फातिमा से बढ़ी हूँ गरिमा यहाँ पर बीच आग Everybody, गरिमा पर यह रेट यह लगा लिया और उसने sign नहीं बताया, it means यहां पर गरिमा आ रही है, भिट में, ठिक, यहां आ रहे कौन, और यह कौन उपर नीचे है, अब question क्या है, सबसे पहले शाकशक कार के लिए किसको जाना चाहिए, उसने कहा था, यह जो सबसे छोटा है, सबसे छोटा कौन है, यह जो उचाई बत इसका right answer, अरुना, अरुना, first का, सबसे पहले interview के लिए यह जाएगा, साक्षात कार के लिए सबसे अंत में कौन जाएगा, नैचली सबसे बढ़ा, फिर कितनी easy मिल गया, दूसरा, यह right answer है, चरण है, यह चरण है, अच्छा, निमिन लिखत में से कौन सा पतन सकते है, फु यहां बनते हैं, यह एक साल और यह देड़ साल, देड़ साल बड़ी है, पहली गलत होगी, फातिमा आलिसा से दो साल चोटी है, यह दो साल नहीं, एक साल बन रहा है, एक साल चोटी है, यह भी गलत होगया, आलिसा अरुना से दो साल बड़ी है, आलिसा अरुना से दो साल एक, दो, साल बड़ी है, अलिसा, अरुनासी, अलिसा, अरुनासी, दो साल अड़ी, यह राइट आंसर है, फ्रिकुल, ठीक है, फातिमा, गर्मा से एक साल चोटी है, फातिमा, गर्मा से एक साल चोटी है, नहीं, आदा साल चोटी है, राइट आंसर इस C, तो यह डाइग्राम height, upward, distance इसकी थोड़ी सी practice करोगे इसको मैंने साल में convert कर लिया और सारे question जो है answer देने में जो मुझे facilitate किया और जो आप नाम use कर रहे हो अगर same नाम है तो उसका जो differentiate नाम कर रहे हो यूज करो आप energy मत लगाओ पूरे पूरे नाम लिखने में following are the score obtained by four students in last six tests test one, two, three, four यह sorry, जो है six जो है यह test है और यह student है A, B, C, D तो अब question क्या है थोड़ा ज़र वो भी देख लें in a term of variation in this score which student was found to be most consistent define किया गया है with least variation, सबसे कम variation किसमें है or with most and most inconsistent respectively, ठीक, पहले consistent देखना है, most inconsistent देखना है, देखिए उसके लिए क्या है, कि जो score है, देखना है जो पहले score के close रहरा है, उसके ही close रहरा है close रहरा है, जितना close एक दूसरे के रह रहे हैं वो consistent, जा consistency उसको कहते हैं, हिंदी देख सकते हो, क्या लिखा है कि संगत संगत, कम से कम विविन ताइं, ठीक, तो यहां पर आप को calculation भी कर सकते हो लेकिन, अगर time कम है तो आपने calculation में नहीं पढ़ना, एक observation से ही काम चलाना है, कैसे मैंने कैसे किया, कि मैंने यह देखा 58 है, 42 है 76 है, variation काफी है, 42 से 76 की, अब मैंने 42 और 76 को calculate नहीं किया, सिर्फ यह देखी है कि बड़ी है, ठीक है दूसरा formula मैंने इसमें से सबसे छोटी एकदम निकाली, 24 और सबसे बड़ी, 76 निकाली इससे भी पता चलता है, कि variation बहुत ज़्यादा है, ठीक, यह easy वाला method है, कि variation आपने दो extreme वाली देख ली, तो इधर गया, इधर मैंने देखा कि नहीं, 24 नहीं है इट मेंज अभी तक कि यह variation ज़्यादा चल रही है, और 76 भी नहीं है, इट मेंज यह इससे कम variation वाली है, और इसका average score भी है, इससे कम होगा अच्छा, next, 72 है यहाँ 76 है लेकिन 24 नहीं है, 27 है इट मेंज 24 76 है, यहाँ 27 है 72 है तो मैंने क्या एक rank बना लिया, अपने मन में बना सकते हो, आप लिख भी सकते हो कि variation सबसे ज्यादा इसमें है, मैंने line को अपने मन में बना लिया कि variation इसमें ज्यादा इसमें है जो c है इसमें second number है जहाँ इसको first rank दे दिया इसको second rank दे दिया इसको third rank दे दिया, ठीक है मैं line भी लगा सकता हो, ऐसे भी दूसरा दिर का बताने लगा हो कि मैंने variation को draft ऐसे करना है अपने question booklet पर ही मैंने लिखा ऐसे, ये variation ज्यादा है, ये variation मेरे लिए कम है, और ये variation और कम है और ये मेरे लिए लगा कि ये ये बला most consistent हो गया, क्योंकि दिखाई दे रहा है, साफ कि 44 है, जड़ी 54 है 49 है, थोड़ा जब अंतर है 5-6 का, तो calculate करने की ज़रूरत नहीं है 49 ये, दो का ही है, बहुत कम है बहुत कम है, साफ साफ में है extreme जैसे 24 27 है, ये ज़्यादा वाला है तो ये मेरे बाद समझ आ गई मैंने rank लिख भी लिया ये 4th पर है, सबसे ज़्यादा सबसे कम consistent, सबसे ज़्यादा inconsistency इसमें है तो question क्या पूछा गया है आपने इतना timing लगा आपने observation से ही variation note कर लेनी है अगर आपके पास time है तो आपको calculate भी कर सकते हूँ, वैसे नहीं जरूरत पड़ेगी question क्या है in term of variation असर सबसे ज़्यादा consistent और inconsistent कौन सा है हमने ढूंग लिया है वो पहले ही सबसे ज़्यादा consistency सबसे ज़्यादा variation सबसे ज़्यादा कम 4th rank इनका था ना 4th rank variation का है याद रखना है consistency उसमें उड़ है आप कोई चीज का rank बनाएगे अगर आप rank बनाना चारते हो consistency का तो ये बनेगा एक ये बना था 2 और ये 3 और ये 4 अगर variation का बनाना है तो आपका बनेगा ये 1 और ये बन गया आपका 2 और ये बन गया 3 ये है variation का और ये है consistency का आप पूछा है के कौन सा सबसे ज्यादा है B सबसे ज्यादा consistent है सबसे कम सबसे ज्यादा inconsistence सबसे ज्यादा consistence संगत सबसे कम संगत B और A पहला उत्तर गोगार इसका देखते हैं B और A पहला उत्तर है है तो ये हुवारा answer रहेगा अब statement क्या है, which one of the following statement is true, A is having lower average score than other but is more consistent, पूछा क्या गया है, कि A का जो average score है, इन से lower है, कैसे lower हो सकता है, 76 इतने बड़े बड़े score है, इन से कम नहीं हो सकता, that is why ये गलत होगी, दूसरी बात, कि ये सबसे ज्यादा inconsistent है, consistent नहीं, दूसरा, A is having higher average score than others, हाँ, ठीक है, क्योंकि D का थोड़ा थोड़ा कम था, next का भी देखा जा सकता है, बट अगे पढ़ लें, शायद अगली statement हमें बिलकुल असान कर दे, but is more consistent, A को फिर more consistent बोला है, लेकिन ये inconsistent है, दूसरी statement भी गलत होगी, D is having higher average score, D, D का higher average है, यहीं क्योंकि अगर इनमे 76, 76 इदर आ रहा है, ये भी ज्यादा है, ये थोड़ी कम वाली है, इसका सबसे कम average score आएगा, ये observation से मुझे पता चल रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें 63 भी आ रहा है, इसमें 76 भी आ रहा है, extreme score ज्यादा ज्यादा जा रहा है ये mean score को बढ़ाएगा, तो ये तो average score इसका सबसे कम होगा, लेकिन इसने क्या का है, के C में, के D is having higher average score than other, गलत हो गया, but is more inconsistent, पर inconsistent भी नहीं है, consistent है, ये बला, ठीक, तो fourth देखते हैं कि, none of the above three statement is true, yes, कोई भी उपर पे से, ठीक, नहीं है, next question है, ये direction दी गई है, यहाँ पर question number, दो question है, following the diagram gives information about the number of boys and girls admitted to the program, ये graph दिया गया है, आपने इसको observe करना है, नीचे दियेगे, उत्तर देने है, तो यहाँ पर थोड़ा ये ज्यादा पिएर है, लिख लेता हूँ, यहाँ पर पहले question पढ़ लू, क्या है, 2011 से ठारा तक कारे करम में कुल कितने विद्यारती प्रवेश को प्रवेश दिया गया, आप यहाँ पर देख लेए, थोड़ा diagram क्लियर कर रहा हूँ, वहाँ पर क्लियर ही होगा, हाँ बलती भी हो सकती है, यहाँ लिखने लगा हूँ, आपके लिए, यह 0 है, 20 है, 40 है, 60 है, 80 है, 100 है, 120 है, 140 है, ठीक है, यहाँ तक है, अब जोड़ना 11 से यह है 18 तक, यहाँ तक के सारे देखना है, अब यह आप एक-एक को calculate नहीं करोगे, आप अंदाजा लगाओगे क्योंकि option में बड़ा-बड़ा difference है, ठीक option जो नीचे दी गई थी, अब आप देखोगे कितने साल का है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, आठ साल का है, और लगबग यह बन रहा है, एवरेज, इनको भी गर्ल्स को भी देखना है, केवल ब्लैक वाले नहीं देख लेने, जो लाइट है वो भी देख लेने, क्योंकि बॉइस और गर्ल्स दोनों है, ठीक, तो यह आठ साल का हो गया, और लगबग एवरेज कितनी बनेगी, लगबग यहां दिखाई दे रही है, इनके मिडल में लाइन खींच के देखी है, क्योंकि यह वाले मैंने जल्दी जल्दी देखे, यह वाले यहां कबर हो रहे है, यह वाला यहां कबर हो रहा है, यह वाला य स्कोर होगा ठीक है तो यह होगे मैंने 100 जल्दी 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 किया 100 और 8 साव का है 11 से 18 तक एक दो तेम चार पांच 6 7 8 100 और 8 ठीक है यह आशो के करीब बनेगा अब मैंने करीब सोचा है कि मैंने exact calculation नहीं की next देखते हैं कि इन्होंने उत्तर में option क्या दी गई है अब उत्तर में क्या है 800 निकाला है ना तो यह 800 किसके निकाले हैं यह एक जनके जहां बॉयस या गल्द के हैं और उनको दो से गुना कर तो 8 1600 हो गया answer आ गया 1600 यह जो 100 है यहां तक हम ने किया था ना तो यह 8 किये लेकि लेकिन यह दूसरी तरह आपने अगर गुना दो कर लीजे जाने कि एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौदस यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सूरा ऐसे भी कर सकते हूँ 16 है 100 जो एग्मिटन है 16 सो हो गया answer ऐसे भी आ सकता है वो आपने इतनी यह exercise के लिए है लेकिन जल्दी इससे guess करके आप जल्दी error time कम है तो आप जल्दी इस में से क्यों की option बहुत बढ़े बढ़े दिये गये है इसलिए ज्यादा exact calculation की जरूरत नहीं दिखाई दे रही तो आप answer find out कर सकते हैं कौन से वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम प्रतिशत संख्या लड़कियों के प्रवेश में पंजिकृत की गई अगर आप लड़के लड़कियों का वो लगता है तो आप English में पढ़ जाए in which year did the admission of girls register maximum percentage increase with respect to previous year girls को देखना है और previous year को देखना है दो बाते हैं ठीक है girls जो कौन है यहां पर से देखेंगे यह black वाले boys हैं और light वाले girls हैं ठीक तो किस में से एकदम जाला increase हुई है यहां से जो girls हैं यह decrease हुई है यहां से decrease हुई है इसको साथ में draw भी कर लेती हैं आपको दिखाई देगा यहां से थी ना यहां से decrease हुई है यहां से increase हुई है ठीक तो यहां से increase हुई है यह कि कहा है यह 2014 है यहां लिखा हुआ तो right answer है इसके बाद भी देखना है कि क्या है यह increase हो रही है यह भी increase हो रही है इसके बाद decrease हो रही है कुछ ऐसा question भी पूछा जा सकता है तो आपने गल्स को गल्स से करना है और previous एकदम जो increase आया है वो यहां से आया है 2014 में answer देखते है और 2014 है अगर है तो उसको उन्टिक कर देंगे देखते है देखते है दोजर चॉबाद है वी इसने रही है तामसका